नमस्कार मेरे किसान साथियों आपके जैनल एगरी बढ़ी है देथ में आप सभी लोगो स्वागत है दोस्तों आज मैं कोल डिस्टोर पर गया था और वहां पर थोड़ी बहुत किसान आये थे करीब 15-16 बाने के निकली थी पर आलू किसानों ने कम बेचना पसंद गिया फिर बहुत भाव दोस्तों आगे जो भी करेंट की पोजिशन चल रही है बहुत बता दूंगा और दोस्तों मैं आपको एक महत्पूर जानकारी देने वाला हूं दोस्तों हो सकता है कि दो दिन में वीडियो नहीं डाल पाहूं आपको अब्डेट ना कर पाहूं क्योंकि दोस्त दोस्तों मैं ज्यादा इस्टोरों में नहीं जा पाता हूं जरूरी जहां पर मैं आइडिय अच्छे इस्टोर में जाता हूं वहां के हसाब से जहां पर रेट अच्छा आलू बिकता है वहां की क्या पोजिशन है दोस्तों आलू ज्यादा बढ़िया निकले नहीं थे दोस सब्सक्राइब तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट जरूर करें और मेर को आगे क्या के दिखाऊं में लोगों को उस हिसाब से मुझे स्याब दें तो दोस्तों मैं कुछ प्रमुक बहा हुआ आपको बता देता हूं कि हमारे तो दोस्तो वो कुछ इस प्रकार है दोस्तो इस समय आगरा रोड की पोजिशन यह है हमारे आगरा रोड पर बढ़िया आलू तो दोस्तो थो झोड़ा सा जले ली मान लेते हैं और शरसा गंज में आलू पर तक बिकरा है दोस्तो खत उली में गुल्ले की ज्यादा सौधा नहीं है फिर भी दोस्तों जहां सौधा हुई है जो प्रमुक भाव मैंने आपको आगरा रोड के बता दी है और दोस्तों यह एकदम सठीक जानकारी है तो दोस्तों आलू के लिए किसानों को मैं यही एडवाईस देना चाहूँगा कि देरे देरे अपना आलू निकालते चलें ज्यादा रोक के नहीं रखें हर तरह का बहाव लें दोस्तों और इसी से किसान को फायदा होगा अपनी जरूद के हिसाब से आलू पेचा है और कि जो इसी मैं अभी सब्सक्राइब बना रहा हो इसे बागी में मास्क लगा के रखता हूं ठीक है दोस्तों तो दोस्तों आगे आप वीडियो में देखें क्याली लगी और क्या रेट बिका और दोस्तों दने बाद तो आगे वीडियो दोस्तों किसान ने 625 रुपे इसके लग गए हैं ये दो दोस्तों हमाई 24 सावे इन से बात करता हूँ 24 साब क्या चक्कर है आलू बालू क्या रिट अच्छा डंग से लगाए ना रहे कहां तक भिकाया जाई येस्ट जहां साधे पांसो इसलेके चैस्ट रुपे तक चलो चाड़े क्या रहने की मिद अवब बारेगे तो काफी खुली है अपर भिकी चार पांची यहें क्यों खाँ देखी बहुत का चार पांस वादी बिकी है दोस्तों किसान को भी नहीं यह थोड़ा बेचने का और द्यापारी मन से ना लह रहे अभी दिरे देमांड को लेंगे तब लेगा इनके लगए है कौन से आलू के लगए है कौन सा है और यार आलू तो पड़ी आ है यह दोस्तों कितने पैसे लगए 600 रुपे 600 रुपे इसका गुला है आपके बास दोस्तों बीज अगर किसी को चाहिए कुफरी गौरब का तो इनका नंबर में डिस्किर्प्सन में दे दूँगा इनसे बात कर सकते हैं ठीक है न चैसो कट्टे हैं गुल्ले के ठीक है दोस्तों यह आज कहां तक भी की सोदा 625 रुपे तक दोस्तों आई एस्ट बेगा कौन सालू भी काई 625 रुपे में 377 रुपे चम्मल वाला 377 रुपे आलु यह हुई यहां सोदा दोस्तों हो रही है अभी मैं दिखाता हूँ आप लोगों को आज मैं थोड़ा लेट हो गया नहीं अज़ लोगों को गवाल लोगों को आख मां जब मैं दोस्तों आई लो रावा को इसता है जए्ला वाल वालूब आई अज़ कर दोस्तों मैं मैं अज़टा नहीं कि अनुट अनुट इस जो कि अधि वाद्व बाइब आज आज निए तो नहीं जो तो जो आई आज गुद्धारों, आज तो गह रहाएं, वैपानी शुच्छना दे रहा है? आज तो गह रहा है? कर दो को कि या ज़ा जार अब बन्यार के जाए इस तुप आपटीज है रए तेसं तुपटीज बैकड़े है या कि अधिक जिस राजी के डिसरा जी कि अ हुआ कि अधिक गप्रवाइब थे वह रागे भूलोसरों इंज संपार जैटे जिए नहीं हम नहीं पिर्विश्या आई सब्था साथ हमेयद गाइद श सबस्ब्स हमें जिए कि दोस्तों लोकल की मंटी चलेंगी तब देगा ज्यादा बड़ी आलू ने छिला हूँ असा लग रहा है सब यापारियों नमाया कर दिया कि नमस्कार मेरे किसान साथी आज मैं फिर आया हूं यहां पर कोल्ड इस्टोर में पोली लग रही है कि सौला और दोस्तों देगिए जी आलू क्या क्या रेड़ पाई alright टोस्तों यह भूमने ज्यार आज स्थे कि आ Колि यह घ्यर और वौने सबूंड़िका चांब यह जुँंडन वी पता रहे हैं क्या जालं भी तोड़ा होगा है तोड़ा जो रहा पार बात हो जालंगे रहिए उपन दुटे की इस मिश्क जेसें घ्यरें सबंद भांठे kavたい जेरे हमारी मिराची आ मिसराइए थोड़ा बाग क्या रेट ली आए थोड़ा डκαल के वाद गया रेट थोडा थोड़ा भत थोड़ा ले अरिट लिया थोड़ा ठां ज्कला णेक चलो